हेलो स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग रात के करंट अफेयर्स का रिवीजन कर लें फटाफट, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको डिस्कस कर लेते हैं। थर्ड, स्पोर्ट्स को उठाया है हमने और एक से दो क्लास में हम लोग स्पोर्ट्स को पूरा कंप्लीट करेंगे। Thirty seventh national game, thirty seven यानी सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल कहाँ आयोजित हुआ? गोवा में। और इसके अंदर साइकिलिंग और और गोल्फ की जो प्रतियोगिता थी वो दिल्ली में हुई। ओवरऑल और सारे खेल गोवा में हुए और दिल्ली में हुआ, ठीक है। प्रदर्शनी खेल जो था लगोरी और गतका है। शुभंकर इसका मोगा है और ये मोगा क्या होता है? ये मोगा भारतीय बाइसन होता है। आधिकारिक गीत गेट सेट गोवा, पहली बार कुछ खेल को इसमें शामिल किया गया है, यानी राष्ट्रीय खेल में पहली बार कुछ खेल ऐड हुआ है, like football, roll ball, golf, Kalaripayattu, sepak takraw, एस्क्वे मार्शल आर्ट्स, पेंचक सिलट, ऐसे करके कुछ खेलों को इसके अंदर डाला गया है। इसमें जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसको याद कर लीजिए। इसमें राजा भलिंद्र सिंह ट्रॉफी किसको मिलता है? जो सबसे अधिक गोल्ड मेडल जीतता है, वो टीम जो सबसे अधिक गोल्ड मेडल जीतता है, और ये महाराष्ट्र के टीम को दिया गया है राजा भलिंद्र सिंह ट्रॉफी। सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट कौन है? श्री हरि नटराज, तैराकी में, कर्नाटक के हैं श्री हरि नटराज, और इन्होंने आठ गोल्ड, एक सिल्वर, एक ब्राउन जीता है। सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट कौन है? तो दो है यहाँ पे, संयुक्त रूप से दो हैं, संयुक्त दो हैं, एक है प्रसेन काले महाराष्ट्र और दूसरा है प्रणति नायक ओडिशा, और दोनों जिम्नास्टिक की, चार गोल्ड और एक सिल्वर। अड़तीस राष्ट्रीय खेल का आयोजन कहाँ होगा? उत्तराखंड में। सैंतीस गोवा में हो गया, अड़तीस उत्तराखंड में होगा। महाराष्ट्र नंबर वन की टीम है, यहां पर देख लीजिए, हो गया बस। उन्नीसवां एशियाई खेल कहाँ हुआ? वांगझोउ चीन, तेईस सितंबर से आठ अक्टूबर के बीच में। मसाल एटर्नल फ्लेम, शुभंकर इसका तीन स्पोर्टी रोबोट है जिसका नाम रखा गया है अलग। नाम क्या रखा गया है तीन स्पोर्टी रोबोट का? एक है चेन चेन, दूसरा है कॉन्ग कॉन्ग और तीसरा है लियान लियान। आधिकारिक प्रतीक इसका है वो है टाइडस सर्जिंग और स्लोगन है heart to heart future, heart to heart at future. एशियाई ओलंपिक परिषद के सभी 45 सदस्य देश जो थे वो इसमें पार्टिसिपेट किए और इसमें 40 खेल और 61 अलग-अलग सब्जेक्ट के जो माने खेल के अलग-अलग टाइप हैं उसका आयोजन हुआ। पहली बार पदक माने पहली इसके अंदर ई स्पोर्टिंग यानी ई स्पोर्ट्स और ब्रेक डांसिंग को पहली बार प्राइज के लिए खेला गया है, ये इंपॉर्टेंट है।
इसी मैच में, माने इसी टूर्नामेंट में उद्घाटन समारोह में जो भारतीय दल के दल के ध्वजवाहक थे, उनका नाम है हरमनप्रीत सिंह, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान, और दूसरा लवलीना बोरगोहन, ये महिला मुक्केबाज है। तो हरमनप्रीत सिंह और लवलीना बोरगोहेन, इन दोनों को याद रखिएगा। और जब समापन हुआ तो पी आर राजेश, जो भारतीय हॉकी टीम के गोलकीपर हैं, इन्होंने उसका समापन किया। पदक तालिका की बात करें तो पदक तालिका में एशियन खेल में के इतिहास में भारत का तीसरा ये सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है और इस खेल में भारत ने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है और पहली बार इतिहास में इसके 100 से अधिक मेडल इसने जीता है। भारतीय क्रिकेट टीम दक्षिण एशियाई खेल में पहली बार पार्टिसिपेट कर रही है। अब ऑब्वियसली क्रिकेट टीम है तो दोनों गोल्ड मेडल इन्होंने जीत लिया। महिला क्रिकेट टीम ने श्रीलंका को हराया और पुरुष क्रिकेट टीम ने अफ़गानिस्तान को हराया और दोनों ने हरा के फाइनल में गोल्ड मेडल जीत लिया। तो महिला किसने हराया? महिला क्रिकेट टीम ने श्रीलंका को और पुरुष क्रिकेट टीम ने अफ़गानिस्तान। इसके बाद कबड्डी में भी दोनों ही, कबड्डी में भी दो गोल्ड मेडल दोनों भारत ने ही लिए। हॉकी में पुरुष टीम की फाइनल में पिछले साल के जापान को हरा के गोल्ड मेडल जीत लिया। तो इस तरह से कई सारे अवार्ड इन्होंने इस बार लिए और इस बार रिकॉर्ड बना इसमें जो ज्योति सुरेखा वेनम्मन है, ये तीरंदाजी में तीन गोल्ड, ओजस प्रवीण देवताले तीरंदाजी में तीन गोल्ड तीन गोल्ड बोला था ना मैंने, ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर निशानेबाजी में दो गोल्ड, एक सिल्वर, एक ब्रॉन्ज, टोटल चार पदक इन्होंने जीता है। अगर हम मूल्यवान खिलाड़ी की बात करें, यानी सबसे अधिक किसने क्या जीता, तो महिला खिलाड़ी की बात करें तो झांग यूफेई चीन की हैं, झांग यूफेई चीन की हैं, तैराकी में छह गोल्ड, तैराकी सबसे ज़्यादा जीतते हैं। उसके बाद मूल्यवान पुरुष खिलाड़ी भी चीन के ही हैं, कीन हैयांग, ये भी गोल्ड मेडल पाँच, एक सिल्वर। एशियाई खेल अब अगला कब हो, कहाँ होगा? तो अगला होगा जापान। जापान के आइची और नगोया में नेक्स्ट एशियाई खेल 2026 में आयोजित होगा। इसके पहले दो बार हो चुका है जापान में, टोक्यो में और हिरोशिमा में, इस बार तीसरी बार जापान में होगा। भारत का पोजीशन देख लो, भारत का पोजीशन चौथा है, टोटल 107 इन्होंने मेडल जीते हैं, जिसमें 28 गोल्ड है, 38 सिल्वर है, 41 ब्रॉन्ज है। टेनिस का कुछ देख लेते हैं। फ्रेंच ओपन टेनिस, इसके अंदर बहुत सारे और डिटेल हैं बट उसको हटा दिया गया है। 2024 का जो आएगा उसको देखा जाएगा। नोवाक जोकोविक ने अपने कैरियर का तीसरा फ्रेंच ओपन खिताब जीता है और 36 साल 20 36 वर्ष 20 दिन की अवस्था में फ्रेंच ओपन जीतने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बन गए। तो ये फैक्ट नोवाक जोकोविच के साथ है। विंबलडन में क्या कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है? तो कार्लोस अल्कराज कार्लोस अल्कराज ने कैरियर का पहला विंबलडन खिताब जीता और ओवरऑल दूसरा इनका ये ग्रैंड स्लैम खिताब है। राफेल नडाल के बाद विंबलडन जीतने वाले स्पेन के दूसरे खिलाड़ी है। ठीक है, स्पेन के दूसरे खिलाड़ी हैं। और मार्केटा वोंद्रोसोवा ने अपने कैरियर का पहला ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट जीता है और ओपन युग की प्रतिष्ठित वीनस रोज वाटर डिस्क जीतने वाली भी पहली गैर वरीयता प्राप्त खिलाड़ी बन गई है। तो ये इंपॉर्टेंट है। यूएस ओपन की अगर हम बात कर ले तो जोकोविक ने भी चौथा यूएस ओपन जीत लिया और इसके साथ ही उन्होंने मार्गरेट कोर्ट ऑस्ट्रेलिया के 24 ग्रैंड स्लैम का एकल खिताब का बराबरी कर लिया है। तो जोकोविक 36 साल के हैं, उम्रदराज हैं और ऑस्ट्रेलिया ओपन यूएस ओपन जीतने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बने भी हैं। इतना काफी है। चलिए अब डेविस कप फाइनल को देखते हैं। डेविस कप फाइनल इंपॉर्टेंट है, स्पेन में हुआ था। इटली ने इसको जीता, दूसरी बार जीता, उप विजेता ऑस्ट्रेलिया है। उसके बाद पांचवा टेनिस प्रीमियर लीग कहाँ हुआ? महाराष्ट्र के पुणे में। महाराष्ट्र के पुणे में हुए, भारत, जिसमें टोटल आठ टीमों ने पार्टिसिपेट किया था, सब भारत के ही थे। बेंगलुरु एमसी मावेरिक्स ने इसको जीता है और बंगाल विजार्ड्स को हराया है। ठीक है, जो जो टेनिस हुआ है अभी पांचवा टेनिस प्रीमियर लीग, जैसे आईपीएल होता है ना उसी तरह से महाराष्ट्र के पुणे में हुआ, बेंगलुरु एमसी मावेरिक्स ने जीता है और बंगाल विजार्ड्स ने विजार्ड्स हारा है। भारतीय टीम का वेस्टइंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका का दौरा हुआ है 2023। अब 12 जुलाई से 13 अगस्त के बीच में यह दौरा हुआ था भारतीय टीम का। टेस्ट मैच हुआ, टेस्ट मैच को भारत ने जीता। वनडे मैच हुआ, भारत ने जीता। इसमें player of the series Bharat के ईशान किशन थे और यह भारत की वेस्टइंडीज के खिलाफ तेरहवीं द्विपक्षीय यानी वेस्टइंडीज और भारत के बीच में एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला की जीत थी, माने बैक टू बैक जीत रहा है। लेकिन जब टी ट्वेंटी की बारी आती है तो वेस्टइंडीज तो आगे निकल ही जाता है। टी ट्वेंटी में वेस्टइंडीज तीन दो से जीत गया। उसमें player of the series Nicholas Pooran को दिया गया है। और इसमें एक रिकॉर्ड क्या बना कि कुलदीप यादव टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज 50 विकेट लेने वाले भारत के गेंदबाज बने। तो कुलदीप यादव के नाम पे ये रिकॉर्ड आ गया। टी ट्वेंटी में के अंतर्राष्ट्रीय मैच में 300 से ज्यादा रन मतलब ये कमाल का रिकॉर्ड है। एशियाई खेल में जब पुरुष क्रिकेट प्रतियोगिता हो रही थी तो नेपाल ने क्या किया, मंगोलिया के खिलाफ, दोनों टीम ही, दोनों टीम एक पर एक है, नेपाल ने मंगोलिया के खिलाफ मात्र तीन विकेट पे 314 रन बना दिया। ठीक है, अब 314 रन बनाने वाला पहला टीम, इसमें क्या हुआ, टोटल 26 छक्के लगे और ये भी मतलब 26 छक्का लगना भी एक रिकॉर्ड ही है। नेपाल के खिलाड़ी दीपेंद्र सिंह एरी ने इस मैच के दौरान मात्र 9 गेंद में ही 50 रन बना दिया, 9 गेंद में ही 50 रन पूरा कर दिए। तो ये एक बड़ा रिकॉर्ड है जिसको आप याद रखिएगा। भारत ऑस्ट्रेलिया एक दिवसीय इंटरनेशनल श्रृंखला हुआ था, सीरीज हुई थी सितंबर में, और इसमें भारत जीत गया है। इसमें सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी शुभमन गिल थे। ठीक है, सोलहवां एशियाई cup international one day international match हुआ और ये अगस्त से सितंबर के बीच में हुआ था। ये श्रीलंका के प्रेमदासा क्रिकेट स्टेडियम में फाइनल मैच खेला गया और सोलहवां एशियाई कप जो हुआ वनडे इंटरनेशनल मैच, उसको भारत ने जीत लिया है रिकॉर्ड आठवीं बार। उप विजेता श्रीलंका रहा है। सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में कुलदीप यादव को चुना गया है और मैन ऑफ फाइनल में player, sorry player of the final match Mohammed Siraj हुए हैं, जो छह विकेट से इसको जीते हैं। मोहम्मद सिराज किसी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में एक ओवर में चार विकेट लेने वाले पहले भारतीय गेंदबाज बने हैं। ठीक है, यानी एक ही ओवर में एक ही ओवर में इन्होंने चार विकेट लिया है और पहले भारतीय बने। ध्यान रखना है कि वनडे की बात हो रही है, ठीक है, और चौथे विश्व के बॉलर बने। थर्टींथ, ये इंपॉर्टेंट है, थर्टींथ एशियाई पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 भारत में आयोजित हुआ, ये इंपॉर्टेंट है। चौथी बार भारत आईसीसी पुरुष ओडीआई विश्व कप की मेजबानी कर रहा है और चौथी बार कर रहा है, लेकिन ये पहली बार है कि सारा मैच भारत में हुआ है, बाहर कहीं नहीं हुआ। तेरहवां एशियाई क्रिकेट विश्व कप से रिलेटेड जो फैक्ट है, इसका ऑफिशियल एंथम है दिल जश्न बोले। इसके ग्लोबल एम्बेसडर हैं सचिन तेंदुलकर। इसके दो शुभंकर हैं, एक का नाम ब्लेज है, दूसरे का नाम टोंक है। इस आईसीसी क्रिकेट विश्व कप में टोटल 10 टीमों ने भाग लिया। भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण Africa, England, Bangladesh, New Zealand, Pakistan, Afghanistan, Sri Lanka और नीदरलैंड। टोटल इसमें 48 मैच हुआ। पहला मैच इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में था। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लीजिए। विराट कोहली को गोल्डन बैट का अवार्ड मिला क्योंकि सबसे अधिक इन्होंने रन बनाए 7765 765। गोल्डन बॉल भी भारत को ही मिला मोहम्मद शमी को, क्योंकि इन्होंने चौदह, ट्वेंटी फोर, सॉरी, ट्वेंटी फोर इन्होंने विकेट लिया। सबसे अधिक टीम का स्कोर जो था वो दक्षिण अफ्रीका का था और बहुत बड़ा स्कोर था 428 का श्रीलंका के खिलाफ। एक मैच में सबसे अधिक स्कोर 771 का बना है ऑस्ट्रेलिया वर्सेस न्यूजीलैंड। सबसे बड़ी जीत अगर रन के हिसाब से आप देखें तो ऑस्ट्रेलिया ने तो कमाल ही कर दिया। ऑस्ट्रेलिया ने 309 रनों से जीता है नीदरलैंड को हराकर, नीदरलैंड को हराकर। एक पारी में सबसे अधिक व्यक्तिगत रन की बात करें तो 201 रन ग्लेन मैक्सवेल ने बनाया है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, वो भी नवाद not out. सबसे अधिक शतक चार लगाया गया है क्विंटन डी कॉक के द्वारा। सबसे अधिक 50 लगाया गया है विराट कोहली के द्वारा छह। सबसे अधिक छक्का लगाने वाले कौन होंगे? रोहित शर्मा 31। सबसे अधिक चौका लगाने वाले विराट कोहली 68। ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक ही पारी में सबसे अधिक छक्का लगाने वाले फखर जमान पाकिस्तान के। एक ही पारी में सबसे अधिक चौका लगाने वाले ग्लेन मैक्सवेल ऑस्ट्रेलिया के। 21 चौका लगा दिए जिसमें उन्होंने 200 रन बनाया था। सर्वश्रेष्ठ गेंदबाजी आंकड़ा एक पारी में मोहम्मद शमी सात विकेट लिया 57 पे। सर्वाधिक बार पाँच विकेट लेने वाले मोहम्मद शमी पाँच, वो भी तीन बार पाँच पाँच विकेट लिया है। Player of the tournament Virat Kohli Bharat. तो इस तरह से आ, और फैक्ट की अगर हम बात करें तो भारत को ऑस्ट्रेलिया ने छह विकेट से हरा के रिकॉर्ड छठी बार इस वनडे वर्ल्ड कप को जीत लिया। तो ये सारे यहाँ पे फैक्ट्स हैं। अब कुछ और की बात अगर हम करें तो ट्रेविस हेड ऑस्ट्रेलिया के हैं। एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट विश्व कप के एक ही संस्करण में सेमीफाइनल और फाइनल मुकाबले में प्लेयर ऑफ the match लेने वाले चौथे रिकॉर्ड बनाने वाले खिलाड़ी बन गए। एंजेलो मैथ्यूज श्रीलंका के खिलाड़ी हैं। इन्होंने लीग चरण में बांग्लादेश के खिलाफ खेलते हुए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में एक अनवांटेड रिकॉर्ड, अनचाहा रिकॉर्ड किसी भी फॉर्मेट में इंटरनेशनल क्रिकेट के T twenty, one day, T test, ये टाइम आउट हो गए, यानी लेट से आए ही, लेट से आने के कारण टाइम आउट ही हो गए। तो ये पहला बार रिकॉर्ड बना है। न्यूजीलैंड के खिलाफ सेमीफाइनल के मुकाबले में विराट कोहली ने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अपना 50 शतक पूरा किया, 50 पचासवां शतक पूरा किया। लीग चरण के मुकाबले में ही भारतीय गेंदबाज ने श्रीलंका को मात्र 55 रन पे आउट कर दिया और 302 रनों से जीता और ये भारत के लिए रिकॉर्ड है। ठीक है, मात्र 55 रनों पे बुक कर दिया, उनके लिए भी एक रिकॉर्ड। क्रिकेट विश्व कप में रनों के लिहाज से भारत की ये सबसे बड़ी जीत। चौदहवें विश्व कप का आयोजन 2027 में, 2027 का जो होगा 14 विश्व कप, वो दक्षिण अफ्रीका, नामीबिया और जिम्बाब्वे यानी अफ्रीका के कॉन्टिनेंट में होगा, जिसमें जिम्बाब्वे, नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका शामिल होगा। पंद्रहवां विश्व कप जो होगा वो फिर से भारत के अंदर होगा और उसमें भारत भी होगा और बांग्लादेश भी होगा, दोनों मिलके करेंगे 2031 में। तो आज का करंट अफेयर्स हम लोग यहीं पे स्टॉप करते हैं, आगे फिर इसी तरह से रिवीजन का प्रोसेस हमारा चलता रहेगा।